तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज से आप लोगों का क्लास स्टार्ट हो रहा है। कुछ दिनों से बंद हो गया था क्लास क्योंकि कुछ महत्वपूर्ण काम पड़ जाने की वजह से Gyapan Academy की पूरी टीम जो है ना वो बिजी थी, ठीक है। तो आज से आप लोग का क्लास स्टार्ट हो रहा है। जहाँ तक पढ़ा कर स्टॉप किया गया था उसके आगे कंटिन्यूअस अब पढ़ाया जाएगा, ठीक है। यानी कि अब कंटिन्यू क्लासेस चलेंगी, हर रोज़ रेगुलर वीडियो अपलोड होगा। इसी वजह से मैं आप सभी लोगों से कह रही हूँ कि आप लोग फटाफट Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाइए, पूरे एक्साइटमेंट के साथ, पूरे एनर्जी के साथ, क्योंकि वी आर बैक, हम लोग वापस आ चुके हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 16 तक मैं आप लोगों को पढ़ाकर स्टॉप कर चुकी थी क्लास ट्वेल्थ के उर्दू में। तो आज के इस वीडियो में 17वां यानी कि 17 चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का 17वां चैप्टर आज के इस वीडियो में पूर्ण रूप से कंप्लीट होगा। पूरे एक्साइटमेंट के साथ आप लोग इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखिएगा और हम लोग हंसते खेलते हुए इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे और आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि ये चैप्टर कंप्लीट भी हो गया। बहुत ही आसान चैप्टर है, आसानी से हम लोग पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 17 यानी कि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के 17वां चैप्टर का नाम है Ham nahi jaante. Ham nahi jaante क्या क्या नहीं जानते हम लोग, आप लोग खुद सोचिए। ये जो चैप्टर है ना ये एक नज़्म है और इसका टाइटल क्या है, Ham nahi jaante. टाइटल से क्या लग रहा है, इस नज़्म में क्या बताया गया होगा, इस कविता में क्या बताया गया होगा? Ham nahi jaante, क्या नहीं जानते बताइए आप लोग, क्या नहीं जानते? आपके साथ 2 घंटे में, अगले 2 घंटे में क्या होने वाला है क्या आप जानते हैं? नहीं जानते। आपके साथ अगले 10 दिन में क्या होने वाला है आप जानते हैं? नहीं जानते। आपके साथ अगले 1 साल में क्या होने वाला है आप जानते हैं? नहीं जानते। इसी वजह से इस चैप्टर का, इस नज़्म का टाइटल दिया गया है Ham nahi jaante कि हमारा फ्यूचर यानी कि मुस्तकबिल कैसा होगा। We don't know what will be our future. Ham nahi jaante अपने कल के बारे में, अभी हमारे साथ क्या हो जाए, अभी आपके साथ क्या हो जाए। हो सकता है कि अगले, अगले ही पल आप इस दुनिया के सबसे बड़े आदमी बन जाए, या फिर हो सकता है कि अगले ही पल आप इस दुनिया के सबसे गरीब इंसान बन जाए, हो सकता है। यानी कि ये जो मज-, ये जो नज़्म लिखा गया है ये मुस्तकबिल पर लिखा गया है, यानी कि फ्यूचर पर लिखा गया है कि हम फ्यूचर के, मुस्तकबिल के बारे में, अपने भविष्य के बारे में नहीं जानते कि फ्यूचर में हमारे साथ क्या होने वाला है। और इसमें क्या-क्या बताया गया है, इस नज़्म का अर्थ मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन ये समझ लीजिए कि ये जो नज़्म है ये एक इतालवी नज़्म है, यानी कि इटालियन भाषा में लिखा हुआ नज़्म यानी कि कविता है, ठीक है। तो इटे-, इटालियन भाषा में ये नज़्म लिखा गया था, लेकिन इसको इटालियन भाषा से यानी कि इतालवी ज़ुबान से उर्दू ज़ुबान में यानी कि उर्दू लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का काम, तर्जुमा करने का काम किसने किया, तो Zahidah zaidi ने किया। और इसको इटालियन भाषा में मतलब लिखा किसने था, तो याद रखना है yojino montale। यानी कि Ham nahi jaante इस नज़्म के जो शायर हैं वो है yojino montale। इन्होंने इस नज़्म को इटालियन भाषा में लिखा। अब इन्होंने इटो-, इटालियन भाषा में लिख दिया, इतालवी ज़ुबान में लिख दिया, तो इसको उर्दू ज़ुबान में जिसने ट्रांसलेट किया, यानी कि जो ट्रांसलेटर है, मुतरजिम है, वो है Zahidah zaidi. तो याद रखिएगा, Ham nahi jaante इस नज़्म के शायर है yojino montale और मुतरजिम यानी कि ट्रांसलेटर हैं Zahidah zaidi. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ तक कि ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Ham nahi jaante ये जो नज़्म है ये किस ज़ुबान की नज़्म है, ऑप्शन में दिया रहेगा इतालवी ज़ुबान। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। मैं इस नज़्म को पढ़कर पूरा अर्थ बताऊंगी, हालांकि ज़्यादा टफ ये नज़्म नहीं है। पूरा अर्थ आप लोगों को बता दूंगी, पूरा मीनिंग आप लोगों को पता चलेगा कि आखिर इस नज़्म में क्या बताया गया है, इस चैप्टर में क्या बताया गया है। लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो राइटर है, शायर, और इस चैप्टर के जो मुतरजिम हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, तो चलिए उनके बारे में समझ लेते हैं। सबसे पहले समझते हैं इस नज़्म के शायर yojino montale के बारे में। yojino montale की पैदाइश अठारह सौ छियानवे ईस्वी में जिनेवा में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? जिनेवा में। कब? तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुई थी। ठीक है, और ये बीसवीं सदी के शायर है। भले इनकी पैदाइश अठारह सौ छियानवे में हुई थी, लेकिन शेर व शायरी उन्नीस सौ के बाद ही तो किए होंगे ना, तो बीसवीं सदी के ये शायर हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि yojino montale किस सदी के शायर हैं, ऑप्शन में दिया रहता है बीसवीं सदी। ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। मौसीकी और अदब की तालीम इन्होंने हासिल की थी। मौसीकी यानी कि म्यूज़िक आप लोग जानते ही हैं। मौसीकी और अदब की तालीम इन्होंने हासिल की थी और ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी जो है ना ये फ्लोरेंस में गुजारे थे। ठीक है, जिनेवा में ही कोई एक कंपनी या फिर जगह का नाम है ये फ्लोरेंस। ठीक है, तो वहीं पर इनकी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा गुजरा था। ठीक है, उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस तक ये फ्लोरेंस में, फ्लोरेंस से वाबस्ता रहे, यानी कि फ्लोरेंस में ही अपनी ज़िंदगी को गुजारे थे। ठीक है, कुछ जिम्मेदारियाँ इनको सौंपी गई थी फ्लोरेंस में। ठीक, तो उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस तक ये फ्लोरेंस में रहे और ज़्यादातर ज़िंदगी जो है ना ये फ्लोरेंस में ही गुजारे थे। उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, यानी कि जब ये महज उन्नीस साल की उम्र के थे, यानी कि उन्नीस बरस की उम्र में इनका पहला शेरी मजमुआ शाये हुआ था। पहला शेरी मजमुआ का मतलब क्या? शेरी मजमुआ का मतलब होता है शेर व शायरी का किताब। ठीक है, तो उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में जब ये महज उन्नीस साल के थे, यानी कि उन्नीस बरस की इनकी उम्र हो रही थी, तो उस वक्त इनका पहला शेर व शायरी का किताब शाये किया गया, यानी कि प्रकाशित हुआ। ठीक है, और शायरी के साथ साथ मज़ामीन भी शाये होते रहे। शायरी के अलावा ये मज़मून भी लिखते थे, तो मज़मून भी प्रकाशित होते रहे और इनको नोबेल इनाम भी मिला था उन्नीस सौ पचहत्तर में। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि yojino montale को नोबेल इनाम कब मिला, ऑप्शन में दिया रहेगा उन्नीस सौ पचहत्तर। नोबेल इनाम इन नोबेल इनाम से इनको नवाजा गया था उन्नीस सौ पचहत्तर में। ये तो हो गया yojino montale यानी कि शायर के बारे में कुछ डिटेल्स। अब हम लोग समझते हैं मुतरजिम यानी कि जो ट्रांसलेटर है Zahidah zaidi, इनके बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग के बुक में दिया गया है। देखिए, ये तनकीद, शायरी और ड्रामा नवीसी तीनों में माहिर है। यानी कि Zahidah zaidi जो है ना ये एक खातून है और ये इन तीनों चीज़ों में माहिर है, यानी कि तनकीद भी लिखा करती हैं, शेर व शायरी भी करती हैं और ड्रामा भी लिखा करती हैं। तो तनकीद, शायरी और ड्रामा नवीसी ये तीनों चीज़ों में माहिर हैं।
अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेज़ी से ये प्रोफेसर के ओहदे से सुबुकदोश हुई थी। यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कौन नहीं जानता है, आप लोग भी जानते हैं। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है ना, उस अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेज़ी से, यानी कि जो अंग्रेज़ी का डिपार्टमेंट, इंग्लिश का डिपार्टमेंट था, उस इंग्लिश के डिपार्टमेंट से प्रोफेसर के ओहदे पर ये काम कर रही थी। यानी कि एज अ प्रोफेसर ये इनको मुलाजमत मिली थी, यानी कि प्रोफेसर के ओहदे पर, पोस्ट पर ये नौकरी कर रही थी और नौकरी करते करते उसी पोस्ट से ये रिटायर भी हुई। ठीक है, यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेज़ी से प्रोफेसर के ओहदे से ये सुबुकदोश हुई, यानी कि रिटायरमेंट इनका हुआ। ठीक है, शेरी मजमुआ का नाम याद रखना है। इनके तीन शेरी मजमुआ का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, यानी कि तीन शेर व शायरी की किताब का नाम। पहला है ज़हर हयात, दूसरा है धरती काम्स, तीसरा है संग जान। तो ये तीन शेरी मजमुआ है Zahidah zaidi की। ठीक है, और इनका एक ड्रामा का मजमुआ दिया गया है, दूसरा कमरा। दूसरा कमरा क्या है, ये एक ड्रामा का मजमुआ है, यानी कि ड्रामा का किताब है। ठीक है, तो यहाँ पर Zahidah zaidi के बारे में जो कुछ थोड़ा बहुत डिटेल्स दिया गया था वो भी मैं आप लोगों को बता ही दी। तो यहाँ पर फाइनली हम लोग शायर और मुतरजिम यानी कि जो ट्रांसलेटर हैं उनके बारे में कुछ डिटेल्स दिया गया था आप लोगों के बुक में, वो समझ लिए। अब चलिए मैं आप लोगों को ये जो नज़्म है इसका मानी बताती हूँ कि आखिर इस नज़्म में बताया क्या गया है। जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ कि ये जो नज़्म है Ham nahi jaante, ये भविष्य के ऊपर लिखा गया है कि हम नहीं जानते कि हमारा कल कैसा होगा, हमारा भविष्य, हमारा मुस्तकबिल कैसा होगा, अगले पाँच छः घंटे में क्या होने वाला है, अगले पाँच दस महीने में क्या होने वाला है, अगला एक दो साल, तीन साल, चार साल के बाद क्या होने वाला है, हम नहीं जानते हैं। तो उसी बेस पर ये नज़्म यानी कि कविता लिखी गई है और बहुत ही अच्छे ढंग से लिखी गई है। हालांकि आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में उतना नहीं आएगा क्योंकि थोड़े से यहाँ पर टफ लफ्ज़ का भी यूज़ किया गया है। देखिए एक बार पढ़ कर मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। लिखा गया है, हम नहीं जानते हैं कि कल कैसी होगी, मुसर्रत से पुर या कि गम के धुंधलकों में लिपटी हुई। हम नहीं जानते हमको यह राह पुरपीच व ख़म नौबन वादियों को हिसारों सबाब आखिरी मुर्गज़ारों में ले जाएंगी या कि पुरहौल व तारीक पाताल में, या अगर डूब जाए अंधेरी गुफाओं में नूर सहर, यह भी मुमकिन है कि कुछ अच-, कुछ अजनबी सरहदों से हमारे कदम जा मिले। यह भी मुमकिन है या देमाला रिवायत कहना या तारीख़ जिस जिनसे तराशा गया किस्सा ज़िंदगी का बदन एक मुबहम अंधेरे में खो जाए, फिर ज़िंदगी वह हिकायत है जिसकी तरसील मुमकिन ना हो। हम अगर इतना मालूम है हमको ए बहर ए जद अमजद कि अब हम जहाँ जाएंगे तेरे आहंग को, तेरी खामोश सरगम को भी साथ ले जाएंगे। देखिए इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट अर्थ ही बता दे रही हूँ, मतलब ही बता दे रही हूँ कि आखिर इस नज़्म में क्या बताया गया है। देखिए इस नज़्म में यही बताया गया है कि हम नहीं जानते कि कल कैसी होगी, हमारा जो आने वाला भविष्य होगा वो खुशियों से भरा होगा या गम के धुंधलकों में लिपटा हुआ होगा, यानी कि गम में डूबा हुआ, ये हम नहीं जानते। हम नहीं जानते कि हमारा भविष्य हमें कहाँ लेकर जाएगी। हो सकता है कि कई अजनबी चेहरे, अजनबी जो अजनबी लोग हैं उनसे हमारे कदम जा मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये भविष्य हमें ले जाकर अंधेरे में ढकेल दे, तारीक पाताल में, पहाड़ों घाटियों में हमें ले जाकर छोड़ दे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना अपने भविष्य से डरे हुए हैं शायर, और डर कर ही मतलब इसी टेंशन में है कि हमारा भविष्य कैसा होगा, मुस्तकबिल कैसा होगा, और इसी डर में, इसी टेंशन में जो है ना आकर इन्होंने ये नज़्म लिखा है कि Ham nahi jaante कि हमारा कल कैसा होगा, खुशियों से भरा हुआ होगा या फिर गम में लिपटा हुआ होगा, गम में डूबा हुआ होगा। और फिर लास्ट में, इसी नज़्म के लास्ट में इन्होंने एक कंक्लूज़न यानी कि निष्कर्ष भी निकाला है कि चलो ये मत सोचो कि हमारा भविष्य कैसा होगा, मतलब खुशियों से भरा हुआ होगा या फिर गम में डूबा हुआ, ये मत सोचो। हमें ये सोचना चाहिए कि हमारा कल जैसा भी होगा अच्छा होगा। एक उम्मीद की किरण तो हम अपने साथ लेकर चल सकते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना इस नज़्म के लास्ट में शायर जो है ना सभी तरह के टेंशन से फ्री होकर यानी कि बाहर निकलकर वो अपने साथ एक उम्मीद की किरण लेकर चल रहे हैं कि हमारा कल जैसा भी होगा अच्छा होगा। ये उम्मीद की किरण हम लोग लेकर चल सकते हैं और इस तरह हम लोग अपनी ज़िंदगी को टेंशन फ्री होकर जी सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मतलब एज एग्ज़ाम्पल लेकर मैं आप लोगों को बता रही हूँ, मान लीजिए आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, तो अभी आपका गोल क्या है, आपका लक्ष्य है कि क्लास ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में बेहतर करना, आप लोगों का रिज़ल्ट बढ़िया आए, आप फर्स्ट आएँ या फिर टॉप आएँ, जो भी आपका लक्ष्य है। आप लोगों ने अपना लक्ष्य सेट कर लिया है कि हाँ मुझे अपना बेस्ट देना है, बेहतर एग्ज़ाम देना है और टॉप ऑफ द बेस्ट आना है। तो अभी आप लोगों का गोल क्या है, ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम निकालना। जब तो अभी आप लोग इस गोल को अपने साथ लेकर चल रहे हैं और मेहनत कर रहे हैं और साथ साथ अपनी ज़िंदगी को भी जी रहे हैं, ठीक है। जब आप लोगों का एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा ट्वेल्थ क्लास का और आप लोगों का रिज़ल्ट आ जाएगा, तो फिर आपका नेक्स्ट गोल होगा कि हाँ हमें आगे ये करना है, ग्रेजुएशन करना है या फिर ये कंपटीशन एग्ज़ाम निकालना है, जो भी है। तो अब आप लोगों का नेक्स्ट गोल बन जाएगा, अगला लक्ष्य बन जाएगा कि हमें ये एग्ज़ाम क्रैक करना है, अब हमें ये करना है, ये करना है। तो इसी तरीके से जो हम लोग अपनी ज़िंदगी में अगला लक्ष्य बना लेते हैं ना, गोल बना लेते हैं, उस गोल के हिसाब से हम अपनी ज़िंदगी को भी जी लेते हैं और उस गोल को अचीव भी करते चले जाते हैं, ठीक है। और इस तरह पूरी ज़िंदगी जो है ना बीत जाती है, इंसान जो है ना पूरी ज़िंदगी को जी लेता है, ठीक है। तो उसी हिसाब से जो है ना शायर बता रहे हैं कि ये मत सोचो कि हमारा कल कैसा होगा, एक उम्मीद की किरण अपने साथ लेकर चलो कि हमारा कल जैसा भी होगा बहुत बढ़िया होगा, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। और यहाँ पर फाइनली जो है ना बस इतना ही बताया गया है इस नज़्म में। और हालांकि इस नज़्म से क्वेश्चन भी नहीं पूछा जाता है, ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाएगा शायर से, नहीं तो मुतरजिम से। आज तक क्वेश्चन नज़्म यानी कि इस चैप्टर से नहीं पूछा गया है, इस चैप्टर के शायर से और मुतरजिम से क्वेश्चन पूछा गया है, ये मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। लेकिन यहाँ पर नज़्म का भी अर्थ बता दी ताकि हो सकता है कि फ्यूचर में अगर क्वेश्चन पूछ दे तो आप लोग छोड़ करना है किसी भी तरह का क्वेश्चन। तो सो फाइनली यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। नज़्म में क्या क्या बताया गया है, नज़्म का मानी मैं आप लोगों को बता ही दी, शायर के बारे में भी आप लोग जान गए और मुतरजिम के बारे में भी मैं आप लोगों को बता ही दी। पूर्ण रूप से ये चैप्टर कंप्लीट होता है यहाँ पर और आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, एक से चालीस चैप्टर तक पूरा चैप्टर पढ़ा लेने के बाद क्वेश्चन आंसर भी करा दिया जाएगा। आप लोगों का बार बार कमेंट आ रहा है कि क्वेश्चन आंसर कब कराइएगा, नहीं कराइएगा क्या क्वेश्चन आंसर, तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए। चैप्टर कंप्लीट हो जाने के बाद देखिए 17वां चैप्टर चल रहा है, अगले वीडियो में हम लोग 18वें चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और इस तरह पूरा 40 चैप्टर कंप्लीट कर लेने के बाद हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज जो है ना मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर करा दूंगी एक ही वीडियो में, ठीक है। तो आप लोग टेंशन फ्री रहे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को मैं जो कुछ भी समझाई हूँ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि पूरा चैप्टर मैं आप लोगों को कंप्लीट करा दी, समझा दी, समझ में आया कि नहीं और पूरा चैप्टर आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और सबसे ज़्यादा आप लोगों को इस वीडियो को शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, छोटे बड़े भाई बहन जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, चाहो तो आप शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है। कि आप लोग चाहते हैं कि बस आप लोग पूरा वीडियो देख लिए, चैप्टर कंप्लीट कर लिया और मोबाइल ऑफ करके और बैक करके चले जाएं वापस, सिर्फ आप ही तक ये वीडियो सीमित रहे, जी नहीं, ये बहुत गलत बात है। आप लोग जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि सभी लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है ना। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।